नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल All Technical Solution में इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखे इसे बिल्कुल भी स्कीप ना कीजिए तो दोस्तों आपका ज्यादा किम्टी टाइम वेस्ट के बिना में सिधा अपने वीडियो को शुरुआत करता हूँ तो दोस्तों इसके लिए आपको एक एप को यहाँ पे डाउनलोड करना होगा इस एप का नामे सैट फैंडर जो आप यहाँ पे देख सकते लेकिन दोस्तों मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूँगा ताकि आप कोई गलत अप न डाउनलोड करना है तो दोस्तों आप डिस्क्रिप्शन को चेक कर लीजे और वहाँ पे जाके वहाँ दी गई लिंक पे क्लिक करके आप इस अब को डाउनलोड कर लीजे तो दोस्तों मेरे मोबल में पहले से इंस्टॉल है इसलिए मैं इसे फिर से इंस्टॉल नहीं करूँगा तो सिधा मैं इसे open करके आपको दिखाता हूँ कि आपको इसे किस तरह से यूज़ करना है तो चलिए मैं यहाँ पी से open कर लेता हूँ तो दोस्तो इसे open करने के बाद आपके सामने इस तरह का एक page यहाँ पर open होने वाला है जहाँ पर आपको सबसे उपर latitude, longitude ऐसा लिखा होई मिल रहे लेकिन उसके आगे आपको कोई भी value अभी तक यहाँ पर नहीं लिखे होई मिले उसके नीचे आपको ABS-2 ऐसा लिखा होई मिल रहे उसके नीचे आपको एक डिख का चोटा सा icon यहाँ पर दिखाई दे रहे और सबसे नीचे आपको एक बड़ा वाला circle यहाँ पर दिखाई दे रहे तो दोस्तो आपको अगर अपने डिख के सिंगनल से यहाँ पर find करने हैं तो आपको यहाँ पर 4 steps फालो करने होगे तो मैं आपको यहाँ पर detail में सारे step यहाँ पर बताने वाला हो तो दोस्तो यहाँ पर हमारा step number 1 है अपने mobile की location ओन कर लेना तो दोस्तो मैं यहाँ पर setting में जाके यहाँ से अपने mobile की location यहाँ पर on कर लेता हूँ और दोस्तो जैसे मेरे mobile की location यहाँ पर on हो जाती है यहाँ पर मेरी location भी trace हो जाती है मेरे surrounding map के साथ जिसी मेरी location यहाँ पर trace हो जाती है यहाँ पर मेरे latitude और longitude यह दोनों values यहाँ पर automatically calculate हो जाते है तो उसके बाद दोस्तो हमारा step number 2 है अपना satellite यहाँ पर set करना तो दोस्तो latitude और longitude के निचे आपको ABS 2SA जहाँ पर लिखाओ मिल रहा है वहाँ पर आपको click करके लेना है वहाँ पर click करने के बाद आपके सामने बहुत सरे satellites की list यहाँ पर आने वाले है तो दोस्तो यहाँ पर जाने के बाद आपको यहाँ पर अपने डिश के हिसाब से सैटलेट यहाँ पर सेट करना पड़ता है तो दोस्तों यहाँ पर आपको हर डिश के लिए अलग सैटलेट यहाँ पर सेट करना पड़ेगा तो दोस्तों आज हम बात करने वाले एरिटेल डिजिटल टीवी के बारे में तो मैं आज आपक पर बताना चाहता हूँ कि एरिटेल डिजिटल टीवी के लिए आपको यहाँ पर टेलकाम nine नाम का सेठelect आपको यहाँ पर सेट करना पड़ेगा तो अगर आप एरिटेल डिजिटल टीवी के अलवा कोई अलग टिश इस्तिमाल करते हो तो आप एक बार डिस्क्रिप्शन में चेक कर लीजे, वहाँ पर मैंने सारे dish के satellites वहाँ पर provide कर दिये, तो आप अपने dish के इस अब से वहाँ पर satellite set कीजे, तो दोस्तो एरिटेल डिजिटल टीवी के लिए हमें यहाँ पर टेलकॉम 1 को यहाँ पर find करना पड़ीगा, तो दोस्तो यहाँ पर आप satellite दो तरीके से सर्च कर सकते हो, एक तो उसके नाम से या उसके satellite value से, लेकिन आप अगर इसके नाम से इसे सर्च करते हो, तो यह आपको बहुत ही easily मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पर जो सारे satellite से, वो यहाँ पर alphabetically order पर arrange किये होए, तो दोस्तो यहाँ पर simply आपको तो आपको simply क्या करना है, आपको इस satellite को यहाँ पर set करके लेना है, तो मैं इसे यहाँ पर set कर लेता हूँ तो दोस्तो, satellite set करने के बाद, हमारा step number 3 है अपने dish का inclination यहाँ पर set करना, तो दोस्तो, टेलकॉम 1 के नीचे आपको एक dish का छोटा सा आइकोन जहाँ पर दिखाए दे रहा है, वहाँ पर आपको 47 डिग्रे इतना एक inclination यहाँ पर मिल गया है तो दोस्तो, आपको simply क्या करना है, आपको अपने dish के पास जाना है और अपने dish के निचले हिस्से में, जो measurement का option होता है, वहाँ पर आपको यह 47 डिग्रे इतना inclination वहाँ पर set करना पड़ेगा तो यह inclination setting कैसे करना है, यह मैं आपको पूरा detail में अपने dish के पास ले जाके बताने वाला हो लेकिन इससे पहले कि हम अपने dish के पास जाए, मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हो लेकिन आपको अपने editor digital TV के हिसाब से वहाँ पर setting यहाँ पर करना पड़ेगा तो चलिए हम अपने dish के पास चलते तो दोस्तो एंगल set करने के लिए हम अपने dish के पास यहाँ पर आ गए तो यहाँ पर मुझे जो angle मिला है वो है 59 डिग्री मेरा dish यहाँ पर 50 पर set है तो दोस्तो मैं यहाँ पर इसे 50 और 60 के बीच कहाँ पर भी set कर सकता हूँ तो आप अगर इसे exactly 59 पर भी set करेंगे तो भी इसे कोई ज़्यादा दिक्कत यहाँ पर नहीं होगी तो आपको दोस्तो simply क्या करना है आपको जो upper hand side में जो arrow का sign यहाँ पर दिखाए दे रहे है आपको इस arrow के sign को इस satellite के sign के साथ यहाँ पर match करना पड़ेगा इसके लिए आपको उपर एक notification भी यहाँ पर मिल रहे है तरते एंटेना 97 degree to the right तो आपको simply क्या करना है आपको अपने mobile में अपने हाथ में horizontal रखना है या आपको इसे अपने जमीन से parallel रखना है या आप अगर इसे पूरा जमीन पे भी रख दोगे तो भी चलेगा तो उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है आपको अपने mobile को right में rotate करते जाना है 97 degree तक और आपको इस arrow के sign को और इस satellite के sign को इस तरह से match करना पड़ेगा और जहाँ पर यह दोनों match हो जाते वहाँ पर एक vibration सुनाई देगा और आपको perfect सा message यहाँ पर दिखाई देगा तो जिस direction में यह दोनों sign यहाँ पर match हो जाते वो आपके dish की exactly direction यहाँ पर होने वाली है उसी direction में आपको अपने dish को set करना पड़ेगा तो दोस्तों यह भी पूरा process कैसे practical के साथ करना है यह मैं आपको अपने dish के पास ले जाके बताने वाला हो लेकिन जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताए कि मेरे पास retail digital tv का connection नहीं है तो मैं अपने dish tv के dish के पास जाओंगा और अपने dish tv का satellite यहाँ पर set करके जो dish tv के direction यह mobile का app मुझे बताता है वो direction मेरे dish से match होती है नहीं यह मैं आपको यहाँ पर दिखाने वालो और अगर यह दोनों direction match हो जाते हैं तो आप समझ लिजए कि यह app आपको सही direction दिखा ले लेकिन दोस्तों मैं सिर्फ practical के लिए आपको dish tv का setting करके दिखाऊंगा आपको अपने mobile पे digital tv का setting रखके उसी तरह से आपको process follow करना है तो चलिए हम अपने dish के पाद चलते तो उपर आपको ABS 2 जहाँ पे लिखाऊ मिल रहा है वहाँ पे click करके आपको अपने dish tv के लिए उससे match करना होगा satellite set करने के बाद तो इसके लिए हमें अपने mobile को धीरे धीरे उस satellite के logo की तरफ rotate करना है और उस logo से हमें इस arrow को match करना है और जहाँ पे यह दोनों perfectly match हो जाएंगे वहाँ पे आपको perfect सा message देखने को मिलेगा और उसी direction में आपको अपने dish को set करना है तो इसे अपने dish के पास ले जाके मैं आपको दिखाता हूँ तो यहाँ पे हम अपने dish के पास आ गए और यहाँ पे आप देख सकते कि जो direction यह app हमें दिखा रहे है वो direction हमारे dish के साथ match हो रहे है तो यहाँ पे भी आप देख सकते कि मैंने दूसरे एंगल से थोड़ा सा आपको दिखाया है थोड़ा सा जूम करके मैं आपको दिखा तो यह दोनों direction बिल्कुल exactly यहाँ पे match हो रहे है तो दोस्तो आपने अभी अभी देख लिया कि किस तरह से यह app हमें जो direction दिखा रहे है वो हमारे dish से exactly यहाँ पे match हो रहे है तो दोस्तो इसका मतलब यह है कि यह app हमें direction दिखा रहे है तो आप इसे जरूर एक पार try करके दिखे और अगर आपके signals आते हो तो हमें comment section में comment करके बताना ना भूले और ऐसे टेक्नालोजी से भरे वीडियोस के लिए हमारे चैनल को subscribe कीजिए तो चलिए दोस्तो आज के लिए बस इतना ही धन्यवाद